वेल्कम टू वीवर्स वल्ड दोस्तों आज मैं मल्लेशय के जो अक्वारिया के एल सिसी है वो देखने जा रहा हूं तो उसका में वीडियो बना रहा हूं एक्जक्ली जो अक्वारिया जो मल्लेशय के जो के एल सिसी और पेट्रनास टवर आपने सुना होगा कि कुछ सालों पहले जो मलेशा का जो टूइन टवर था वो दुनिया का सबसे बड़ा टूइन टवर हुआ करता था और लेंटीज बिल्डिंग में भी उसका नाम आता था आज भी Twin Towers में World का सबसे बड़ा Twin Towers है, उसमें जाएंगे तो आपको बहुत सारे घूमने के places मिलेंगे, उसी तरह वहाँ पे एक मशूर KLCC Aquarium है, आप देख सकते हैं, जहाँ पे 90 मीटर्स का टनल है उसमें, तोटल वहाँ पे जाएंगे आपको 5000 आपको land creatures मिलेंगे, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइपस के fishes रहते हैं, आपको तोटल 5000, आप गिन गिन के ठक जाएंगे, लेकिन इसके जो types of fishes नहीं खतम होंगे, सौथ इस्ट एशिया का सबसे बड़ा aquaria है, अगर आप जा रहें तो आप पेट्रोनास टवर में जाएंगे, तो वहाँ पे आप टिकेट लेके जा सकते हैं, अगर आप इंडियन रुपीज को convert करके टिकेट लेंगे तो इसका प्राइज होगा around 1000, 1000 के something something होगा, अगर आप मलेशियन रिंगिट में लेते हैं तो 50 या 60 रिंगिट होगा, यह के LCC Aquaria इतना बड़ा है, यहां पे तोटल 5000 land creatures है, तो इसको दे सकते हैं, तो कि 1000 रुपीज देना कोई बड़ी बात नहीं, आराम सी देख सकते हैं, जब आप जाएंगे तो आप बोलेंगे कि वरत है यहां पे विजिट करना, क्यूंकि आप जो पेट्रोनास टवर भी देख सकते हैं, क्यूंकि मलेशिया का जो वन आफ दा फेमस लैंड मार्क है, तो फिर आप यह देख सकते हैं, इसमें तोटल आप एक्स्प्लोर करेंगे, तो यह अक्वारिया इसका जो साइज है, 60,000 स्कॉर फीट का साइज है इसमें, यह मलेशिया सौभीवर्या, युलली फीप्र मेल ने कर देंगे का सबसे बड़ा क्वारिया., अक्वारिया इसमें टोटल आप गयर तो फिटे, कर आप बच्य का सबसे सब Side का सबसे बड़ा, थी त्विज़िट को तो जाए पेट्रोजास टवर में जरूर विजिट कीजिए अगर आपके साथ छोटे-छोटे बच्चे हैं तो बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है बच्चे बहुत खुश्च हो जाएंगे देखके अगर इसी तरह कुछ भी आपका दोट हे मलेशा विजिट करना है अकवार यह देखना है तो आप कामेंट में करसकते हैं इस अब कुछ भी रिगारिक ट्रीफ के आप पूचिए मैं आपको कामेंट में आंसर दे दूँंगा कSa कि इसी वीडियो में मैं आपको मलेशा के बारे में बताता चलूँ है मलेशा की तोटल आबादी है शिख तिटी फॉर मिलीयन पिटी फॉर मिलीयन मतलब तोटल तीन करोड चालीस लाक के लगबख यहां पे आबादी है अगर डाईवर की जाना चाहते हैं तो आप जान सकते हैं बिल्कुल यह भी इंडिया की तरह है यहां पे जो मेजर नो जलिए सेघ्र की है अर जो सकेंड पापुलेशन है है फिर बाद में देखेंगे आप यहां पे चैनीज है चैनीज के बात देखेंगे आप को यहां पर बुद्धिश्ट है अपिए बैज्टि वह भूट डेवर्स है इंडिया की तरह आप यहां पर घूमने जाएंगे त तो आपको काफी सस्ती लगेंगी कि मलेशया की जो करंसी है वो इंडिया से बहुत ऊपर है क्योंकि जो मलेशया का वन रिंगिट है वो इंडिया का 18 या 19 रुपीस कि 19 रुपीस के लगबट है अभी एक्जाक्ली उतना ही चल रहा होगा क्योंकि 18 से 19 20 कि अतलब इसी के मिडल रेंज में चलता रहता है अगर आप मलेशया जा रहें तो वहां पर आपको इसकाई रह पर होटल है वह भी आपको सस्ते में मिल जाएंगे आपको अगला वीडियो किस टापिक पर चाहिए आप कमेंट कीजिए हम उसी टापिक पर बताएंगे आपका कोई भी डौट हो आप के हिजग कमेंट कीजिए हम उसका जवाब देंगे इसी तरह सिरिफ मलेशया का नहीं आगर आप इससे पहले मैंने इंडोनेशया भी ट्रावल किया है जपान भी ट्रावल किया है आप उसके रिगार्डिंग मेरे को डौट पोच्छ सकते हो तो यह वीडियो बनाने का मकसद यह है कि आपको रिगार्डिंग ट्रावलिंग मैं आपको हेल्प कर सकूं अगर आप हमें पूछेंगे तो इंडेध के फ्लाइट टी डिगेट सस्ते में कैसे टॉक करना है होटल कहां से बुक करना है कैसा सस्ते में आता है तो हमको से बढ़र्प करेंगे अभी जो वीडियो में नजर आ रा यह टॉज़र है यह टउनल टॉटल just 80 मिटर लंबा है यहां पर देख सकते हैं वह उपर कितने शार्क है बहुत सारे लोग ऐसे होगे जो शार्क को इससे पहले नहीं देखेंगे आप देख सकते हैं शार्क का क्लोज व्यू तो दोस्तों यह वीडियो यही तक था वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए फिर एक बार मैं बोलना चाहता हूं अगर कोई भी ट्रावलिंग डिगार्डिंग दौट है तो बे हीज़क पूछिए मैं आपको जवाब दूगा थैंक यू फर वाचिंग